हाय नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल में यानी Seema's Khana में। और आ, आज हम बनाएंगे आलू की कचौरी। बहुत ही खस्ता और बहुत ही करारा सा बहुत ही बढ़िया कचौरी बना के घर में ही रेडी करेंगे। हम सबको कचौरी खाना बहुत ही पसंद है, तो आइए फटाफट मिलके kachori banana शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने एक बॉल लिया है, इसमें लिया है हमने नाप करके एक कटोरी मैदा जो छना हुआ है, तो इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा, यहाँ पे हमने अजवाइन लिया है, इसे हम हाथों से मसल के थोड़ा सा इसमें डाल देंगे। अजवाइन को ला के घर में साफ़ करें, धोने के बाद अच्छे से सुखा के स्टोर करके रख लें। इससे इसका बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और डाइजेस्ट होने में भी प्रॉब्लम नहीं होता है। इसमें हमें डालना पड़ेगा थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ पे हमने वन फोर टी स्पून नमक लिया है। नमक ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा सा नमक लगे तो कि थोड़ा नमकीन लगे, क्योंकि ज़्यादा नमक डालेंगे तो वो अच्छा नहीं लगेगा। इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा ऑयल। मोइन के लिए हमने ऑयल ऐड करना है इसमें, तो तीन से चार चम्मच इसमें मोइन ऐड कर लेंगे। अगर आप मैदा देखेंगे तो ढाई सौ ग्राम का होगा। और यहाँ पे हमें तीन से चार चम्मच मोइन देना, मोइन अच्छे से देना है ताकि जब भी हम इसे ऐसे मिक्स करें और बाइंडिंग के लिए जब इसे बांधें तो अच्छे तरीके से बंध जाए। तो फटाफट लाइए हम इसे मिक्स करते हैं। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्स होने के बाद एक हमें इसे डो फॉर्म में तैयार करना है। तो फटाफट हम इसे तैयार कर लेते हैं। यहाँ पे एक बार हम आपको दिखा देते हैं, मोइन अच्छा है। मोइन में कंजूसी नहीं करनी है, नहीं तो हमारा जो है वो ऐसे ही भींगा भींगा सा दिखने लगता है। ये देखिए जैसे ही आप इसमें डालेंगे ना, ये देखिए लड्डू के जैसे ये खूब अच्छे से ये बन जाएगा। मोइन परफेक्ट है। अब इसमें हमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके एक सॉफ्ट सा डो तैयार करना है। टाइट डो नहीं करना है, सॉफ्ट डो लगाना है। तो आइए फटाफट हम डो लगाना शुरू करते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी लेते हुए हम इसमें डालेंगे और एक अच्छे से डो तैयार कर लेंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे अच्छे से इसमें पानी ऐड कर लिया है। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करें और एक सॉफ्ट सा डो तैयार करें। ये देख सकते हैं आप, थोड़ा सा हाथ में चिपक रहा है, यानी कि ये सॉफ्ट है और ज़्यादा गीला भी नहीं है। तो इसे हम थोड़ा सा इसे अच्छे से मसल लेंगे और थोड़ी देर के लिए रेस्ट करने के लिए इसे हम छोड़ देंगे। रेस्ट करने से पहले इसे हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो इसे हम ढक के थोड़ी देर के लिए रख देंगे। ये थोड़ा फूल जाएगा यहाँ पे। तो आइए फटाफट इसे हम ढक लेते हैं।
तो यहाँ पे हमने एक पैन लिया है, गैस को ऑन कर लिया है, फ्लेम को मीडियम कर लेते हैं। यहाँ पे पैन को गर्म करना है और अपना स्टफिंग जो है इसे तैयार करना है। स्टफिंग तैयार करने के लिए हमें डालना है यहाँ पे दो चम्मच ऑयल, दो से तीन चम्मच ऑयल डाल देंगे। और यहाँ पे हमें तेल को थोड़ा सा गर्म होने देना है और इसमें हमें डाल देनी है, तड़का नहीं देना हमको, इसमें डाल देनी है कुछ मसाले। मसाले पे हम यहाँ पे डाल देंगे आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। मसाला जो है इसमें तीखापन आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। ए वन पिंच यहाँ पे काली मिर्च पाउडर। और इसे हमें मिक्स करके अच्छे से पका लेना है। तो यहाँ पे हमें मीडियम फ्लेम पर इसे थोड़ा सा भून लेना है ताकि मसाला जले भी नहीं और पक जाए। यहाँ पे दो से तीन सेकंड जो है बस इसे मिक्स कर लेनी है। ये पक गया और अच्छी सी आपको खुशबू हल्की हल्की आने लगेगी। जैसे ही आप एक से दो सेकंड रखेंगे ना, अच्छे से खुशबू आएगी। तो यहाँ पे स्टफिंग अपने हिसाब से आप आ, बना सकते हैं। तो इसमें हम सबसे पहले डाल देंगे आलू। मेरे कहने का मतलब जितना चाहिए आपको उस हिसाब से आप स्टफिंग तैयार कर लें। तो यहाँ पे हम चार आलू लिए हैं मीडियम साइज को, जो जिसे हम यहाँ पे क्रश कर लेंगे और इसे इसी के साथ जो है हम पका लेंगे। इसे अब मिक्स कर लेते हैं। फ्लेम हमारा लो है ताकि मसाला जले भी नहीं और स्टफिंग बढ़िया से बनके रेडी हो। थोड़ा सा इसमें डालना पड़ेगा हमें हल्दी कलर के लिए, तो मैं उसे भी ऐड कर लेती हूँ। पहले मैं थोड़ा मिक्स कर लूँ ताकि मसाला नीचे नहीं लगे। यहाँ देखिए, चलिए आइए थोड़ा नमक और हल्दी ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम डाल देंगे थोड़ा सा खट्टापन के लिए आधा चम्मच आमचूर पाउडर और इसमें हम डाल देंगे कलर के लिए हल्दी, हल्दी भी थोड़ा सा डाल देंगे। और इसमें हम डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो फटाफट हम इसमें नमक ऐड कर लेते हैं। यहाँ पे हमने चार आलू लिया है, इसलिए हम इसमें आधा चम्मच नमक ऐड कर लेंगे। आप स्वाद के अनुसार बोल सकते हैं। तो फटाफट हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपको हल्दी अगर लगा कि हाँ हमने देर से डाला है तो आप मसाले के साथ भी भून सकते हैं। वैसे ये भुन जाएगी सारे मिक्स करते करते। हमें इतना देर तक इसे भून लेना है, इसका मसाला अच्छे से पक जाए और आलू के अंदर जो मॉइस्चर होता है वो नहीं होना चाहिए, नहीं तो हमें स्टफिंग करने में दिक्कत आ सकती है। तो फटाफट हम दो से तीन मिनट इसे पका लेते हैं।
यहाँ पे हम हाफ चम्मच गरम मसाला ऐड कर रहे हैं, इससे थोड़ा इसका जो है स्वाद बढ़ जाएगा। अगर कोई मसाला समझ नहीं आता है, घर में नहीं है, तो आप गरम मसाला डाल लें, उससे बहुत ही अच्छी कोई भी डिश बन जाती है, क्योंकि बहुत सारा मिश्रण होता है गरम मसाले में मसालों का, इसलिए सब्जी बहुत अच्छा बन के रेडी होता है। या ऐसा स्टफिंग कुछ तैयार कर रहे हैं तो आप डाल सकते हैं, परफेक्ट रहता है। और अगर आपके पास आमचूर पाउडर नहीं है तो वहाँ नींबू इस्तेमाल कर सकते हैं, और नींबू अगर नींबू भी नहीं है तो वहाँ पे आप चाट मसाला भी यूज कर सकते हैं। हमने यहाँ पे आमचूर पाउडर यूज किया है। चाट मसाला जब भी डालें उसमें नमक की मात्रा थोड़ा ज़्यादा होती है, तो उसे में नमक थोड़ा कम डालें। तो यहाँ पे हमने तीन से चार मिनट अच्छे तरीके से ये देख सकते हैं भून लिया है, बिल्कुल भी इसमें नमी नहीं है। यहाँ पे हम गैस को ऑफ करेंगे और जो हमने ये तैयार किया है स्टफिंग, इसे हम ठंडा कर लेंगे। तो आइए फटाफट ठंडा करते हैं और kachori banana शुरू करते हैं। यहाँ पे हम डो को चेक कर लेते हैं। अच्छा खासा टाइम मिल गया है हमारे डे डो को, और ये देखिए बहुत ही लचीला हो गया है एकदम सा। तो थोड़ा सा हम इसमें ऑयल अगर नहीं भी डालेंगे तो भी इतना परफेक्ट हुआ है कि इसमें ऑयल डालने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी मैं थोड़ा सा इसको डाल के थोड़ा और मसल लेती हूँ। और यहाँ पे हमें इक्वल करके लोई बना लेनी है। ये देखिए यहाँ पे हमें एक लोई तैयार कर लेंगे और यहाँ पे दो हिस्सों में कट कर लेते हैं। थोड़ा सा इसे हाथों से ऐसे बढ़ा लेंगे। और अब हम इसमें लोई छोटा छोटा सा काट लेंगे। हमें मार्केट में तो बेचनी नहीं है, साइज आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा रख सकते हैं। यहाँ एक इतना छोटा भी नहीं है, आकार नींबू जैसा है ना। और ये देखिए थोड़ा सा मैं और छोटा कर देती हूँ, मुझे थोड़ा बड़ा लग रहा है ये, ठीक है, इसको रख देंगे। उसी हिसाब से एक साइज का हम यहाँ पे तैयार कर लेंगे। यहाँ पे तीन ये तैयार हो गया है, तीन इसमें हो जाएगा, उसी तरीके से हम कर लेंगे। तो यहाँ पे हमने छः लोई तैयार किया है। और ये देखिए एक चिकना सा पेड़ा सा ऐसे तैयार कर लेना है। और अगर ये ज़्यादा है तो निकालें, नहीं तो छोड़ सकते हैं आप। इसे हम ऐसे चिपटा कर लेंगे और जैसे हम पराठे बनाते हैं वैसे भर लेंगे। सिर्फ एक ही चीज़ इसमें प्रॉब्लम है पराठे में और इसमें एक चीज़ अलग है, यानी प्रॉब्लम नहीं है, हमें इसे ना साइड से पतला करना है। ये बीच का जो सतह है इसे थोड़ा मोटा रहने देना है, इसलिए हमें प्याली जैसा इसे आकार देना है। और ज़्यादा स्टफिंग नहीं होती है इसमें, एक चम्मच यहाँ डाल लेनी है और इसे ऐसे बराबर बिठाने के बाद इसे हम कचौड़ी का शेप दे देंगे। खुलना नहीं चाहिए।
ये देखिए, अच्छे से इसे सील करें यहाँ पे, नहीं तो ये तेल में खुलने न लगे। और ये थोड़ा सा अगर थोड़ा सा ये खींच के इसे तोड़ दे और यहाँ पे हल्का सा हाथों से थोड़ा सा इसे दबाएंगे तो यहाँ ये मस्त सा कचौड़ी बन के रेडी है। हल्का दबा देंगे। ऑयल को बिल्कुल गुनगुना रखें। ये मैदा है इसलिए हमें ना तो इसे हमें स्टीम देनी है, हमें फ्राई करनी है। इसके लिए मैदा कच्चा रह जाता है, इसलिए हमें ऑयल बिल्कुल गुनगुना होना चाहिए, उसमें बिल्कुल भी बबल्स ज़्यादा नहीं हो, उस तरीके से हम रखेंगे। और इसी तरीके से हम सारा कचौरी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई में पहले से ऑयल हल्का सा गुनगुना किया था। एक बार इसमें हम आटा डाल के चेक करेंगे। ये बहुत बहुत ही बढ़िया जो है ऑयल हल्का गुनगुना है। हमें बबल्स ज़्यादा नहीं चाहिए। मैदे को अच्छे से पकने के लिए हमने गुनगुना करके छोड़ा हुआ था। अब गैस को ऑन करेंगे और सबसे लो फ्लेम पर हम इसे कर देंगे। और यहाँ पे आप अभी देखेंगे थोड़ा थोड़ा सा बुलबुले आना शुरू हुए हैं। तो अब हम इसमें जो है डाल देंगे, क्योंकि ऑयल पहले से गर्म था। ये देखिए, ये दूसरा मैं डाल रही हूँ। ये देखिए बहुत जल्दी आएगा क्योंकि ऑयल हल्का गर्म हो चुका है। यहाँ पे हमने पाँच से छः जो है आ, बना के रेडी कर लिया है कचौरी। तो इसे हम इसमें डाल देंगे ऑयल के अंदर ही। यहाँ पे ये लीजिए, और इसे हम नरम आंच पे ही पकने देंगे। फ्लेम ज़्यादा नहीं बढ़ाना है। ये देखिए, और इसे हमें छोड़ देना है, इसे कोई टच नहीं करना जब तक ये फूल के ऊपर ना आ जाए, तैरते हुए ऊपर ना आ जाए। तो इसे हम पकने के लिए छोड़ देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कचौरी का कलर जो है और कैसे ये अच्छे तरीके से फूल गया है। इसे हमें हल्का हाथों से टर्न करने कर लेना है। ये देख रहे हैं ना कितना अच्छा फूला हुआ है। तो इसे हमें ऐसे हल्के हाथों से बस टर्न कर लेना है और इसे ऐसे ही छोड़ देना है। अब ये अच्छे तरीके से पक जाए और गोल्डन ब्राउन हो जाए। कचौरी परफेक्ट बना हुआ है, फूला फूला सा। और हमने सारा ट्रिक और टिप के साथ जो है आपके साथ शेयर किया है, आप इस तरीके से ज़रूर बनाएं। तो फटाफट इसे हम सीखने देते हैं। तो देखिए बहुत ही अच्छे से कचौरी जो है उस तरफ से सीख गया है। इसे फिर से हम टर्न करेंगे। अभी आप देख रहे होंगे ये इतना बढ़िया फूला है। ये देखिए, यहाँ हमें इसको गोल्डन ब्राउन कर लेना है ताकि अंदर बिल्कुल भी कच्चा ना रहे। ये बहुत टाइम लग जाता है इसे थोड़ा सेकने में। इसे हम टर्न कर लेंगे।
तो यहाँ आप देख सकते हैं परफेक्ट कलर आ गया है कचौरी में और फूला फूला हमारा कचौरी बनके परफेक्ट रेडी है। फटाफट हमने गैस को ऑफ कर लिया है और अब इसे हम बाहर निकाल लेंगे। देखिए कितना बढ़िया सा बनके रेडी हो गया है। तो आइए फटाफट हम इसे बाहर निकालने के बाद सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने मस्त फूला फूला कचौड़ी बना के रेडी किया है। ये इतना गर्म है कि हम इसको आपको फोड़ के दिखा भी नहीं सकते हैं, पर परफेक्ट बना हुआ है। बहुत ही अच्छे से जो है जो है सो फूल गया है। हाथ जल रहा है इसलिए मैं इसे फोड़ नहीं पा रही हूँ। तो फटाफट इस रेसिपी को ज़रूर बनाएं, ट्राई करें, खाएं और अपना अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। चैनल देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. Subscribe करें चैनल को और कमेंट करना नहीं भूलें, क्योंकि आपका कमेंट हमें अपने आप को इम्प्रूव करने में हेल्प करता है। कचौरी फटाफट बनाइए। ये देखिए बहुत ही खस्ता सा कचौरी बनके जो है रेडी हो गया है। तो फटाफट इसे, आवाज़ भी आई होगी टूटने का, बहुत खस्ता है, तो बना बनाइए और खाइए।